हाय गाइज, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2Day Tech. गाइज आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने सिस्टम की जो Taskbar है उसको कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। कस्टमाइजेशन मतलब आप देख रहे होंगे मेरे सिस्टम में यहाँ पे जो Taskbar है वो थोड़ी सी पतली यहाँ पे नजर आ रही है। मैं Windows 11 यूज कर रहा हूँ और साथ ही यहाँ से साइड से राउंडेड नजर आ रही है, यानी कि कस्टमाइज Taskbar मुझे लग रहा है एक अच्छा व्यू भी दे रहा है। डिपेंड करता है आप पे कि आपको कैसी पसंद है, लेकिन आप इस तरह से कर सकते हैं, अपने Taskbar का साइज कम ज्यादा कर सकते हैं। इनफैक्ट आप कंप्लीटली उसको गायब भी कर सकते हैं। ठीक है, कैसे करेंगे चलिए वो मैं आपको बताता हूं। यहां पर इसके लिए हम एक एप्लीकेशन यूज लेंगे जिसका नाम है राउंडेड टीवी। ठीक है, rounded TV means rounded taskbar. ठीक है, तो इस एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है पहले वो मैं आपको बताता हूं, then कैसे आपको डाउनलोड करना है फिर वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे नीचे सिस्टम ट्रे आइकन में हमारे पास इसका आइकन आ रहा है, क्योंकि मैं इस टैब, क्योंकि मैं इस एप्लीकेशन को अभी यूज कर रहा हूं। तो आप देख सकते हैं राउंडेड टीवी। ठीक है, इस पर राइट क्लिक करता हूं। यहाँ पे अभी आप देख रहे हैं कि रन एट स्टार्टअप पे चेक्ड है, यानी कि जब भी स्टार्ट होगा हमारा सिस्टम तो मुझे मेरी Taskbar ऐसी ही मिलेगी। ठीक है, अब इसकी सेटिंग में चलते हैं, शो राउंडेड टीवी पे चलते हैं। Then यहाँ पे इसकी सेटिंग्स आ जाती हैं, बहुत ज्यादा ट्रिकी नहीं है, बहुत सिंपल इसका इंटरफेस है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे ऊपर आपके पास पहली सेटिंग है मार्जिन। मार्जिन को आप कम ज्यादा करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपके Taskbar का जो साइज है साइज है वो कम ज्यादा होता है। ठीक है, अगर मैं इसको बिल्कुल ही टोटल कर दूंगा तो ये कंप्लीटली गायब हो गई यहाँ से। अब गायब होने के बाद अगर आप ये अप्लाई कर देते हैं और इसको क्लोज कर देते हैं विंडो को, तो आपको ये टूल वापस से ओपन करना पड़ेगा अपनी Taskbar को वापस लाने के लिए। तो उसके लिए वहां पे आप इसकी शॉर्टकट की यूज ले सकते हैं जो कि शिफ्ट प्लस एफ टू है। ठीक है, मैं मार्जिन कम करता हूं। अब आप मार्जिन कम होता देखिए और अपने Taskbar को देखिए, इस तरीके से कम ज्यादा हो रही है। ठीक है, तो जो आपको साइज यहाँ पे बेस्ट लगता है वो साइज आप यहाँ पे रख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से जैसे सपोज मुझे यहाँ पे एग्जैक्ट ये साइज मुझे सही लग रहा है जो कि मेरे जो कि मेरे आइकन्स के बराबर है। ठीक है, तो मुझे एक डायनामिक लुक दे रहा है। Then corner radius यहाँ पे सेकंड आता है, जिससे आप रेडियस यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं अपनी Taskbar की। ठीक है, अगर आप कॉर्नर फुल कर देंगे तो एकदम राउंडेड यहाँ पे हो जाएगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आप इसको 50% के समथिंग रखते हैं तो यहाँ पे इस तरीके से रहेगा। यहाँ पे then advance button आ रहा है, अगर आप एडवांस बटन पे क्लिक करेंगे तो बाकी के एडवांस ऑप्शन यहाँ पे चले जाएंगे। बाकी आपको एडवांस सेटिंग की जरूरत भी नहीं है, डायनामिक मोड वगैरह की, जस्ट आप इतना ही सेटिंग करके इसको जस्ट अप्लाई कर देंगे तो आपकी जो Taskbar है वो एज it is ऐसी दे जाएगी। Then just आप इसको क्लोज कर सकते हैं। क्लोज करने का मतलब यह है कि यहाँ पर आपके पास सिस्टम ट्रे आइकन में यहाँ पे आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे आ जाएगी। जब आप इस पर राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके ही आप शो राउंड टीवी में आप जा सकते हैं इस तरीके से। तो इस तरीके से आप अपनी Taskbar को यहाँ पे कस्टमाइज कर पा रहे हैं और आप इस तरीके से देख पा रहे हैं कि जो हमारी Taskbar एक अच्छा लुक दे रही है, एक क्लासिक लुक यहाँ पे दे रही है हमारी Taskbar हमारे सिस्टम पे। अब बात आती है कि इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कैसे करना है। जैसे मैंने आपको लास्ट एप्लीकेशन बताई थी जो लाइव वॉलपेपर आप देख रहे हैं इसको यूज करने के लिए, सेम आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पर जाना है और सेम एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है। कैसे जाना चलिए बताता हूं मैं आपको। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे आप जाएंगे, अकाउंट आपका माइक्रोसॉफ्ट का होना चाहिए, ठीक है, नहीं है तो आप इस तरीके से Account dot Microsoft dot com की वेबसाइट पे जाके अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। ठीक है, Windows 11 यूज कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आपके पास माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट होगा। ठीक है, तो जस्ट आप इसको अपने माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लॉगिन करेंगे और यहाँ पे एक ऐप यहाँ पे सर्च करेंगे राउंडेड टीबी। ठीक है, राउंडेड टीबी आप सर्च करेंगे, यहाँ पे सर्च मैंने किया, then यहाँ पे राउंडेड टीबी यहाँ पे आ गई है मेरे पास ऐप, आप देख सकते हैं। इसको आपको ओपन करना है। Then यहाँ पे आपके पास गेट का बटन आएगा, आप गेट के बटन पे क्लिक करेंगे, ऐप आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगी। Then आप उसको ओपन करेंगे, ओपन करेंगे तो आपके पास आप देख सकते हैं यहाँ पे only one instance of rounded TB can be run. तो यहाँ पे पहले से रन हो रही है इसलिए यहाँ पे ओपन नहीं हुई, और ओपन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिस्टम ट्रे पे जाना पड़ेगा अपनी इस ऐप को ओपन करने के लिए। इस तरीके से हम जाएंगे, राइट क्लिक करके शो राउंडेड टीबी। ये सेटिंग्स आपको मैंने बताई दी, आपको एज it is use करनी है। I hope कि जो वीडियो की इन्फॉर्मेशन है वो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। चैनल को Subscribe करें और देखते रहें Buzz2Day Tech। धन्यवाद, जय।